तो हलो गेमर्स वेलकम बैक टू अनाइदर सुपर मार्केट सिमूलेटर गेम प्ले वीडियो सो गाइज लास्ट वाली वीडियो में मैंने अपने सुपर मार्केट वहती ज्यादा पैसे अर्ण किये थे वो तुम लोगों को मालू है बट अभी देखो अभी के लिए मैंने ज्यादा नहीं मिले थे मेरे को बट गाइज उसके बाद मैंने और ज्यादा मतब पार्सल्स मंगवा है मतब और ज्यादा सामान मंगवा है एंड उनको उसी ट्रिक के थ्रू बेचा सेल किया तो गाइज अभी मेरे पास है 2588 डॉलर मैंने सोचा भी नहीं था कि इस गेम में है यह बीस अजार फाइज अभी नहीं सोचा था कि 5000 भी में कमा पाऊंगा तुकि यह बहुत सद्धा हार्ड है बहुत सद्धा डिफिकल्ट है बहुत सद्धा चेलेंजी वाला है बट मैंने कमा लिये तुम लोग देख सकते तुमारे आखों के सामने एंड यह बता रिकिन आज पर दिखाने का है मैं मेरे को energy 8 देखके ही मिलेगी इसका कोई यूज नहीं है तो यह तो लास टाम लोगों ने यह फ्रीजर भी बाई किया था जिसका सामान मैंने खोल लिया था मतलब इचली बार ही पट्चेस गट दिया था इसका लाइसेंस बट मेरे को मालूम ही यह भी मतलब काफी छोटा ही है इसमें भी जादा सामा नहीं रख सकते तो यस यह भी मेरे को बहुत जादा ही मंगाना पड़ेगा मुझे लगा था कि इससे मतलब बड़ा होगा यह बट नहीं इसमें क्यों लिए दो शेल्फी है एक एरा एक एरा बस तो अभी हम लोग आते ह है अपने में डारगेट पर सो अजकी विडियो में गाईज मेरा डायगेट होने वाला है अपना जो यह इसको fluexש 흤 करनेगा शितना हो सके आज मेरे से मेंसे पुली अपडेट करना है अब भी अगर में तुम लोगोगों को दिखा हुँ तो मेरे पास अभी 2588 डॉलर तो है एंद हम लोग अगर एकस्वेरेशन में जाएं तो यहां पर देखो एक बार हम लोग इसको एकस्वेर करते हैं तो उसमें लोगों को हज़ा डोलर लगते हैं दो मैंने ओड्रेटी किये हुए है तो अभी मेरे पास यह लेवल भी रिक्वाइड है इसके अंदर हाँ दस लेवल पंदर लेवल बीस ओके तो मैं इसको पूरा का पूरा ही मतलब वह कर सकता हूं तो एक अगर हज़ार है तो मैं एक बार टॉटल इस कितने क्या पैसे मेरे को कमाने पड़ेंगे इसको फुली अनलोग करने के लिए तो टॉटल मुझे गाईज उन्नीश हजार डॉलर लगेंगे मेरे पास तो और रेट है भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता है मैंने सीरियस बता रहा हूं मैंने देखा भी नहीं था मै मैं आराम से इसको एक्स्पेंड कर सकता हूं यार कोई इश्यू नहीं है मुझे अब भी हम लोग अपनी शॉप को पर्मेनेंट लिए ओपन करेंगे और वह मतलब नॉर्मल प्राइस रखेंगे वो ट्रिक का हम लोग होती कोशी जितना कम हो सके उतना यूस करेंगे क्योंक मैं अगर टेक्स नहीं दूना तो मेरा डे आगे नहीं जाते तो वह एक इश्यू रहेगा तो मेरे को डेस भी आगे करना है क्योंकि या साल कंप्लीट करना है अपनी दुकान का सुपर मार्केट का वो बोलता है ना भाई कि विकारी के आथ में सोने का कटोड़ा देदो पर हो जाए ना उतना मैं सामान ओडर करने वाला हूं कितने भी पैसे लगे बट मैं इसको फुली एक्सपैंट करने वाला कि इतने जिनों तक इसको लेके बेटा रहूंगा यार मेरेको और बड़ा धंता हो मेरा बस दिक्कत एक आने वाली है इसको जब मैं मतलब सेट अप करूंगा ना इसका पूरा फिर मेरी हालत खरा हो जाएगी भाई मैं फिर नहीं कर पहूंगा सही मैं ऐब है तो चेकावट कर देए हमसे लोग सामान क्या की हम अभी मंगवा सकते ह людям के लिए मिरेफिद भी चाहिए होगा यार मि अधो नगे इस मैं जाए तो से लेकर नीचे लेट्स गो सामान अपना बाई हो चुका है अभी जब तक सामान आता है तब तक हम लो क्या करें तब तक मैं एक ही काम कर सकता हूं मैं अपनी इस शौप को एक्सपेंड करना शुरू कर देता हूं अभी मेरे पास 17,000 डोलर मेरे पास पड़े हुए हैं तो मैं काफी मतलब इसको अपडेट कर सकता हूं सबसे इंट्रेस्टिंग काम है जो मेरा आज यह होने वाला है भाई मैं आज इसको फुली एक्सपेंड करके ही रहूंगा चाहे कुछ भी हो जाए अब यार मेरे सामान काफी जल्दी जल्दी आने लगए यार ओके गाई तोड़ा हा यार प्लान को तोड़ा केंसिल करना पड़ेगा मैं इसको एक्सपेंड करने से पहले ना एक काम कर देता हूं यह जो पार्सल जितना भी आता है एक बार इस सबको मैं अच्छे से जमा द अब यह जारा कुछ मैं एक्सपेंड करूं या फिर पहले पार्सल जमाऊं इसना कंफ्यूज पता नहीं मैं कैसे हो रहा हूं अभी ना सबसे पहले अपना यह एक्सपेंड ही करने बाला हूं जितना हो सके लेट्स गो उसके बाद हम लोग आगे का दिखेंगे क्या करना है तो अभी हम लोग अपना यह चोथा जो सेक्शन इसको बाइ करते हैं लेट्स कूअ अभी मेरे को देखना एक बार कहां से क्या हुआ यह ओओ नाइस पीछे की तरफ से वा इस बार नाइस नाइस इधर की तरफ भी मतलब हम लोग सामानों को जमा सकते हैं अब आभी हम चुका है अब बाहर जाके देखना है कोई चेंजस नहीं बाहर की तरफ से तो कुछ भी चेंजस नहीं हुआ अब ही मुझे क्या लग रहा है ना यह केवल पीछे की तरफ ही जाएगा शायद से क्योंकि आगे की तरफ जगह नहीं है और उस साइड में भी जगह है नहीं लेट्स गो लेट्स से उतना ज्यादा पर्चेस करते हैं एंड मी देखते कितना किया ओके अभी में नहीं कर सकता क्योंकि अभी मेरे पास नो सो जो चोंट डोलर बचेंट दो शेक्षन अभी अपने पास पड़े हुए है पेंडिंग तो एक बार पीछे बाई नजर गुम इसके लिए सामान कितना लगेगा ये भी तो देखो ओ भाई साब आज तो हालत खड़ाब होने वाली है बाट ये फारणीचर का इटम मैं बाद में मंगाने वाला हूं मैं अभी केवल अपना इस लिए फोकस करने वाला हूं आज यही एक्सपेंड होगा केवल बस चलो ठीक है लास्ट में मेरे पास अभी फी दो सेक्शन बचेने तो एक तो यह हो जाएगा एक और कोन सा होगा फिर फिर तो लुकान थोड़ी गड़ बढ़ नहीं लगेगी अच्छा इधर से भी हो गया यह ओके बहार से जागी देखते हैं भाई ओके लेट्स गो तो यह अपना तीसरा वाला भी मतलब हो चुका है मतलब पीछे की तरफ जितना जा सकता है उतनों चला गया है नाइस बाई बहुत सही लग रहा है अभी यह असल में हुआ एक सूपर मार्केट और पार्सल मेरे बाई तीन चार-चार मिनिट में मेरे पार्सल जा रहे हैं यार क्या करूं मैं अब कोई बाद नहीं तो भी सामान तो जमाना है यह और बाई मेरे पीछे देखके मेरी हालत ज्यादा खराब हो गया मजाग नहीं कर रहा हूं सीके तब फिलाल के लिए शौप को भी ओपन कर देते हैं क्योंकि सामान भीखेगा तब ही जाटके में आपना अगया काम कर पाऊंगा जार डॉलर होने वाले में एक एरिया और वह करने वाला हूं एक्सपेंड तुम लोग सामान खरीदते रहो बाई है ओके मेरेपर अभी हो चुके है एक अजार डॉलर हो चुके हैं तो मैं यार या तो मैं और मतलब सामान करी बाई मेरा तो मतलब वीडियो शुरू होने से पहले ही कतम हो जाएगी यह तो पूरा का पूरा में एक्सपेंड कर ही दिया है ओल्मोस्ट यह लास्ट वाला हो चुका है अभी एक और बाकी है बस जो की ओके अच्छा इसा है क्या आधा ही कुला है इतना सही क्यों छोड़ा यार तुम लोगो ने यह समझ जी है मेरे को अभी यह हो सकता है कि अगर मैंने यहां से पूरा एक्सपेंड मतलब एक्सपेंड कर दिया फिर मेरा स्टोरूम खुल जाए ना तो फिर कस्टम से मज़ा जाएगा तो अभी जितना भी जो सावन आता है उसको फटाफरसे में प्लेस करता हूं एंड उसके बात तुम लोगों से मिलता हूं कि तो पहला टेक्स आ चुका है अपना हूँ है 49 डॉलर मतलब 59 डॉलर का 548 डॉलर अभी मेरे पास हो रहे है तो 489 बचेंगे तो कोई बात नहीं पहला टेक्स हम लोग जमा करा देते हैं कोई भी प्रोब्लम निये मुझे को डे भी अपने आगे बढ़ाने है तो पाई मैं तीन मिनिट लेटर सो गई अभी हो चुका है डे वन सिक्स्टी पोर एंड गाइज अभी है अभी मेरे पास काफी सारा सामान पड़ा है प्लस अभी तक मेरा सामान आया नहीं है और बहुत सा ओडर मेरा अभी तक पेंडिंग पड़ा हूआ है पार्सल जो कि आने वाला है औ एक आही गया होगा ओके यह देखो इसी तरीके से अभी तो काफी सारे भी पेंडिंग पड़ा हूए है और बहुत टाइम लगा रहा है यार सीडियसली आने में यह ओके तो यह फ्रीज का इटम है मुझे लगा यहां का है तो इसका भी प्राइज हो चुका है सट तो अभी मेरे पर 1700 डॉलर हो चुके हैं और यहां पर यह फ्राइड राइस पड़े हुए मतलब जो भी इसको बोलते है यहां फ्रेंच प्राइस उरी तो यह भी मुझे फ्रीजर के मतलब अपने बड़ा वाला रेफ्रीजिरेटर उसके अंदर मेरा काफी चोटा है तुम लोगों को जाते है अपने चिकन के इसलिए मेरे को यह और ओडर करने की जरूरत थी एक और पार्सल आच चुका है मेरा जो कि अभी में थोड़ी देर में रिसीव करता हूं यहां पर इन कस्टमर्स को निम्टा देते हैं मैं करने वाला हूं अपने इस एडिया को मतलब जो लास्ट व कि मुझे इसको पर्चेस करना है लेट्स गो अभी मेरे पर फुली यह अप्ग्रेट हो चुका है यह देगो भाई सहाब थोड़ा सा एरिया ही मतलब बड़ा है बड़ काफी बड़ा लग रहा है सही में और भाई इसमें जब मैं आइटम्स को जमाऊंगा ना तब मेरी हाल है धलत कराब होने वाली है अभी मेरा स्टोर ओम नहीं कुला यार मेंने पूरा एक्ष्पेंट कढ़ दिया तो भी मेरा स्टोर ओंतुर मीघ अचुछा enabled कुं लगउद शयक मिरें दिन में आते थे अभी में देखो 98 कस्टमर अने लग गए वाट नाइस मैं सुपर मार्केट को बढ़ाने का फाइदा मिला यार वाई मेरे तीन कस्टमर और बढ़ चुके है मेरे तो एक दीन ओ डिकल चुका है एंड 21 डॉलर का हम लोगों को टेक्स लगा है तो या निकाल देते हैं इसको मतलब अपने हम लोग आगे बढ़ाते हैं अभी बंदे और आन्या सुनू कर देंगे वाई मेरे को ना देख के यहां पर ड़ा यह बहुत बड़ा एरिया हो चुका ह हैंड इसके लिए मैरे इत्म बहुत लगने वाले मतलब यह शेल्फवी लगने वाली है और इससाथ चाल्च फ्रीजड़्र वह साहरे लगने वाली हूं शाल्च छीप कर चैन के कांई कैसे कैसे करें सकता करूंगा हम यहां पर यह बिचाव यहां पर इसको मीरा रहेगा ताकि कस्तमर्स मेरे आराम से इजली इदर उदर जा सके एंड साथ इसाथ मेरे को ये शेल्फ काफी सारी ओडर करनी पड़ेगी आगे है मेरा सामान आइटिंग वह लेट्स गो मेरा फ्रीजर आ चुका है यास वाई इसके अंदर में सामान रखता हूं यह वाला वेट अ मिनिट तुम लोगों को बता देता हूं इसके अंदर अपने फ्रेंश प्राइज तो इसको अम लोग रख देते हैं यहां पर कुछ इस तरीके से इसका इनिवेशन तुम लोगों को बहुत अच्छा लगता है इसका इनिवेशन तो आज के लिए बस इतना ही वाई तुम लोग देख सकते हो जो अपना पूरा पूरा एक्स्पेंड हो चुका है अगली वाली वीडियो में इसको पूरा फिलप करेंगे मतलब लगा के मतलब पूरा एक अच् के महंगे हैं और इनके अंदर ही मेरे को अच्छे अच्छे प्रोडक्ट और मिलेंगे आज के लिए तो काईज बस इतना ही रखते हैं इस वीडियो प्लीज से वीडियो को लाइक मार्के चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना ऐसी मज़दार वीडियो के साथ तो नेक